इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले। और आपके दिल के लिए आपके शरीर के चारों और रक्ट पंप करना आसान बनाते हैं. इससे रक्ट्चाप कम होता है. यदि आपका रक्ट्चाप नियंत्रित है तो आपको दिल का दौरा, स्ट्रोक या गुर्दे की समस्या होने का खत्रा कम है. प्रभावी होने के लिए दवा को नियमित रूप से लिया जाना चाहिए. आप आम तोर पर इस दवा को लेने से कोई प्रत्यक्ष लाब महसूस नहीं करते हैं, लेकिन यह आपको स्वस्त रखने के लिए लंबे समय तक काम करता है. इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें. इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं. ग्लाइसर्टन सील टैबलेट भोजन के साथ या बिना भोजन की ये इसे लिया जा सकता है. लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए. ग्लाइसर्टन सील टैबलेड दो दवाओं का एक मिश्रन है सिलनी डाइपाइन और टैमिसर्टन जो रक्ट चाप को प्रभावी धंग से कम करते हैं सिलनी डिपे नेक केल्शियम चैनल ब्लॉकर यानि की सी सी बी है और टैमिसर्टन नेक एंगियो टेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर यानि की अर बी है वे रक्ट वाहिकाओं को आराम देकर और पूरे शरीर में रक्ट पंप करने में हृदय को अधिक कुशल बनाकर काम करते हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद